क्वेश्चन नंबर 47 कहता है यदि समीकरण इतना समपाती रेखाएं हैं तो निरूपित करता है तो के का मान क्या है। अब देखो इसमें आपको चीजों को सीखना चाहिए। पहले तो आपको यह मालूम होना चाहिए समपाती रेखाएं यानी ठीक है कोइंसिडेंट लाइंस क्या होती हैं, इसके बारे में आपको अगर मालूम है तो क्वेश्चन आसान है, अन्यथा स्वयं जिम्मेदार हो। याद रहे कॉन्सेप्ट लिख लेना, एक साथ भी अभी लिखवा देंगे। A one X B one Y C one is equal to zero, A two X B two Y C two is equal to zero. इसमें क्या होता है मेरे प्यारे दोस्तों, कोइंसिडेंट का मतलब होता है कि वह एक ही रेखा हो, समपाती रेखाएं यानी एक ही रेखा हो। इस केस में A one upon A two होगा, B one upon B two होगा और C one upon C two होगा। इसी को हम लोग इनफाइनाइट सॉल्यूशन भी बोलते हैं, अनंत सॉल्यूशन भी बोलते हैं, इनफाइनाइट सॉल्यूशन भी बोलते हैं, अनंत सॉल्यूशन भी बोलते हैं। यहां संपाती रेखाएं बोली जा रहा है यानी कोइंसिडेंट शब्द का प्रयोग किया जा रहा है, संपाती। ऐसा क्यों मेरे भाई? जैसे आपने देखा होगा, जैसे कोई क्वेश्चन लिख दिया two x plus three y plus five is equal to zero, तो कहीं ना कहीं सिर्फ इसका तीन गुना करके मान लो लिख दो, चार गुना करके लिख दो, जैसे तीन गुना तो पूरे में तीन गुना लिख दिया, यानी जो रेखा ये है वही रेखा ये है, दोनों रेखाएं सेम है, इसलिए हम लोग बोलते हैं संपाती रेखा। पहले बोलो हाँ, तो कह रहा for what value of k such that the equation are represent coincident, coincident lines. मेरे मासूम से दोस्तों कुछ नहीं करना, अच्छा वही लिख दिया जो मुझे लिखना था। चलो यहां वैल्यू अलग लिखी है, यहां टू एक्स है, थ्री वाई है, इलेवन है, दो का तीन गुना छह, ग्यारह का तीन गुना तैतीस, यानी तीन का तीन गुना नौ आंसर आएगा। That is called Prakash solution. अन्यथा आप ऐसे कीजिए, दो बटा छह, तीन बटा के, ग्यारह बटा तैतीस, जी हाँ इलेवन बाई थर्टी थ्री।
फिर मेरे मासूम से दोस्तों आपको ऐसे ही करना पड़ेगा। कहते हैं कि ये थ्री टाइम्स गया, तीन का तीन में गुणा हुआ, यानी k is equal to किसके, नाइन के हो गया। ऐसे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर भर भर के पूछे गए, ये भी याद रखना, भर भर के पूछे गए। क्लियर है मेरी बात को सभी लोग अच्छे से समझो। चलिए मेरे मासूम से दोस्तों थोड़ा सा अब स्पीड लाएंगे आपके सामने। जैसे यहां कहता है यदि समीकरण इतने का कोई हल नहीं, कोई हल का मतलब नो सॉल्यूशन, कोई हल ना हो, कोई हल ना हो यानी नो सॉल्यूशन हो। नो सॉल्यूशन में क्या होगा कि वो दोनों लाइन हमारी पैरेलल होंगी। जब अगर दो रेखाएं हमारी पैरेलल होती हैं समांतर, जब दो रेखाएं हमारी पैरेलल होती हैं यानी समांतर होती हैं, तो उस केस में हमारा आंसर नो सॉल्यूशन यानी कोई हल नहीं। सर ये क्या है, हर चीज समझाएंगे मेरे मासूम से दोस्तों। इसमें A one upon A two, B one upon B two does not equal to C one upon C two. या तो ये बोलेगा कि वह दोनों रेखाएं हमारी क्या है, पैरेलल है, जिसे हिंदी में समांतर कहते हैं, हिंदी में समांतर बोलते हैं, ठीक है, ये बात याद रखना। अब सर कैसे करेंगे, कुछ नहीं करना है, चार बटा छह तीन बटा माइनस के does not equal to five by minus सात। तो ये चीज यहां बराबर नहीं आ रही है, यानी यहीं से हम के निकाल लेंगे। छत्रिक अठारह बटा चार यानी के बराबर साढ़े चार, फोर पॉइंट फाइव माइनस का आएगा फोर्टी एट का सोल्यूशन। याद रहे अपने कॉपी में लिख लेना कि पहला पॉइंट आपने लिख लिया होगा कॉपी में कि जब A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two infinite solution, इसी को कोइंसिडेंट या संपाती भी बोलेंगे, अनंत सॉल्यूशन बोला जाता है। क्यों? क्योंकि वही दोनों रेखाएं, रेखा एक होती है उसका डबल ट्रिपल चपल लिखा जाता है। समझ गए? अब पैरेलल रेखा, पैरेलल रेखा में क्या होता है कि हमारा जो स्लोप होता है वो तो दोनों का सेम होता है, but C one C two does not equal to, ये नहीं होते, यानी ये दोनों रेखाएं हमारी क्या है, पैरेलल है। जब पैरेलल है तो ये कहीं एक दूसरे को कट नहीं करेंगी, और जब कट नहीं करेंगी तो नो सॉल्यूशन यानी कोई हल नहीं है। बोलो बोलो, टेल टेल, तो पढ़ेगा इंडिया बढ़ेगा इंडिया, Prakash Sir कानपुर वाले के साथ। जी हाँ, अड़तालीस के बाद उनचास नंबर कहता है यदि समीकरण को हल करके x और y का मान ज्ञात कीजिए। देखिए अब यहां पर हमें सॉल्व करना पड़ेगा। कह रहा है समीकरण को हल करके x और y का मान ज्ञात करो। Nine x plus three y plus twelve is equal to zero, eighteen x six y चौबीस इज इक्वल टू जीरो। लिखते लिखते ही समझ में आ गया क्या कि इसका डबल है, इसका डबल है, इसका डबल है, यानी इसके इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे। क्यों? क्योंकि ये एक ही रेखा हो गई, बस इसी का डबल ट्रिपल चपल लिखा गया। यानी अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two है, तो हमारे क्या होंगे, इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे। तो यहां लिखा है not unique solution but infinite solution, यानी अनंत सॉल्यूशन होंगे इस क्वेश्चन के। ठोको लाइक बोलो हाँ। चलिए प्यार से पढ़ेगा इंडिया, हमारे साथ पढ़ेगा। कहता पी के किस मान के लिए निम्न समीकरण का केवल एक ही हल होगा। प्यारे दोस्तों यहां ऑप्शंस हिंदी में है, उससे डरना नहीं, ठीक है। अब इसका इंग्लिश वर्जन चिपकाना मैं भूल गया हूं, फिलहाल सारे अब हिंदी में कर रखे हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कहता है what the value of P, unique solution of this equation, ठीक है। मेरे मासूम से दोस्तों two x plus three y is equal to minus का फाइव और two x plus p y is equal to two. हमसे जब इसने अगर यूनिक सॉल्यूशन की बात कर दे, एक हल का मतलब होता है इंग्लिश में यूनिक सॉल्यूशन। यहां पर हमें यूनिक सॉल्यूशन चाहिए, यूनिक सॉल्यूशन यानी वन सॉल्यूशन चाहिए, ठीक है। मेरे मासूम से दोस्तों यूनिक सॉल्यूशन के केस में a one upon A two does not equal to B one upon B two, तभी हमारा यूनिक सॉल्यूशन आता है। ये बात बच्चा बच्चा याद रखेगा, पड़ोसी का भी बच्चा याद रखेगा। ये मतलब हो गया दो बटा दो तीन बटा P does not equal to, यानी पी की value does not equal to three. अगर पी की वैल्यू, बस पी की वैल्यू तीन को छोड़कर कुछ भी हो जाए, तीन को छोड़कर कुछ भी हो जाए, वही हमारा आंसर होगा। तो कहता है पी का मान थ्री के अतिरिक्त कोई भी संख्या except the value of three any number तो कहीं ना कहीं p का मान तीन नहीं होना चाहिए, बाकी कुछ भी हो तो इस इक्वेशन का एक हल मिल जाएगा, एक हल मिल जाएगा। आई होप मेरी बात को समझ गए होंगे। बोलो बोलो, टेल टेल। अच्छा क्वेश्चन है, सम्मान करना पड़ेगा, जो सम्मान करेगा वो आगे बढ़ेगा। ठोको लाइक ठोको। पचास के बाद इक्यावन नंबर कहता है यदि समीकरण इतने का कोई हल संभव नहीं है, कोई हल संभव नहीं, दैट मीन्स नो सॉल्यूशन। और नो सॉल्यूशन की कंडीशन हमारी क्या है, A one upon A two B one upon B two does not equal to C one upon C two, तभी हमारा नो सॉल्यूशन होगा। बोलो टेल टेल, यानी बोथ लाइंस आर पैरेलल, दोनों रेखाएं हमारी समांतर होंगी तभी ऐसा होगा। कहते चौदह बटा इक्कीस लिख लो, आठ अपॉन माइनस का के लिख लो, और does not equal to five upon minus का सेवन। यहीं से के निकाल लो, ये दो बार में, ये तीन बार में, दो से ये चार त्याए बारह, के इज इक्वल टू माइनस का बारह, यानी के इज इक्वल टू अगर माइनस का बारह होगा दया, तो इसका कोई हल संभव नहीं, यानी नो सॉल्यूशन होगा, नो सॉल्यूशन होगा, नो सॉल्यूशन होगा। ठोको लाइक, बोलो हाँ। याद रहे कॉन्सेप्ट इज द पावर। बढ़िया से पढ़िए, मोहब्बत से सीखिए, सिर्फ सॉल्यूशन देने पर फोकस कीजिए, बाकी सब मोह माया है। कहता के का वह मान क्या है जिसके लिए समीकरण इतना और इतने का कोई हल नहीं। फिर से नो सॉल्यूशन, नो सॉल्यूशन की condition A one upon A two B one upon B two does not equal to C one upon C two होता है, यानी सोलह बटा बारह माइनस का बारह बटा के does not equal to nine by minus eleven. मेरे मासूम से दोस्तों अक्कड़ बक्कड़ कर लो, के बराबर माइनस का एक सौ चवालीस बटा सोलह, और ये समाज सोलह नवैया बोलता है, यानी के की वैल्यू माइनस का नौ आ गई। बोलो हाँ। यदि समीकरण इतने का कोई समाधान नहीं, फिर से नो सॉल्यूशन बोल रहा है, स्पीड से करो मेरे भाई। अब बीस बटा पचास पांच अपॉन माइनस का के does not equal to eleven by minus का नाइन, कट्टा पिट्टी कर लो, जो आएगा आंसर जीरो से जीरो गया, पच्चीस के यानी माइनस का साढ़े बारह उत्तर हमारा।
यदि समीकरण इतने का कोई हल संभव नहीं, समझ गए, A one upon A two is is equal to B one upon B two does not equal to C one upon C two, यानी चार बटा दस तीन बटा माइनस के डज नॉट इक्वल टू पांच बटा माइनस सात, तीस में के यानी साढ़े सात आएगा माइनस का। समझदार हो, सेम है तो तेजी से कर दे रहे हैं। दस गुणा तीस, तीस बटा चार, साढ़े सात। यदि समीकरण इतने इतने का कोई हल नहीं तो के का मान, अब फास्ट करो मेरे भाई, अब फास्ट करो, छह बटा पंद्रह माइनस का पांच बटा के, मुद्दा ही खत्म करो, के बराबर माइनस का सेवेंटी फाइव बाई सिक्स। कहते हैं तीन से ये पच्चीस बार गया, तीन से ये दो बार में गया, यानी के बराबर साढ़े बारह जो कि माइनस का आएगा। पचपन का भी आंसर माइनस का साढ़े बारह, माइनस का साढ़े बारह। जी हाँ दोस्तों, चैन से सुना है तो जग जाइए। अभी चार पांच क्वेश्चन सेम ऐसे ही हैं, उन्हें उड़ाते चले जाएंगे। रेखाएं इतने इतने का जोड़े को कोई परिमित हल नहीं। देखो हमें परिमित का मतलब आज तक मालूम ही नहीं था, परिमित हल नहीं कहा है, पर इंग्लिश में पढ़ते हैं no finite solution. No finite solution मतलब इसका कोई फाइनाइट सॉल्यूशन नहीं है। तो जब फाइनाइट सॉल्यूशन नहीं तो कौन सा सॉल्यूशन होगा? बोलो बोलो। नो फाइनाइट सॉल्यूशन मतलब फाइनाइट नहीं है तो कौन सा, यानी नो सॉल्यूशन, इसका उल्टा अर्थ निकल रहा है। बोलो बोलो, पहले इसका अर्थ बताओ, नो फाइनाइट सॉल्यूशन का मतलब क्या हुआ? नो फाइनाइट का सॉल्यूशन आप समझ गए होंगे, ठीक है प्यारे दोस्तों। तो यहां पर हमें कुछ नहीं करना, तीन बटा पी करना है, y की वैल्यू वन बाई टू करना है बस। तो p बराबर किसके, सिक्स के हो गया। यही आंसर है, क्योंकि नो सॉल्यूशन की कंडीशन आप जानते हो, A one upon A two B one upon B two does not equal to C one upon C two. तो p is equal to six answer आएगा। सभी लोग तेजी से बताइए, ठीक है। हाँ देखिए, ये टाइप वाइज किताब होने से फायदा क्या है कि आप सेम पैटर्न के देख रहे हैं। अब जैसे किताब देख रहे हैं तो अब आप देख कर ही समझ जा रहे हैं, तो हल करना है कि छोड़ देना है, असली बात ये है। पहले बोलो हाँ। तो ये आपके प्रैक्टिस पे डिपेंड है, मेरे प्रैक्टिस पे नहीं। अब ये शायद एक आध और बचे हैं।
बस खत्म, यही है जहर एक और, ठीक है, फर्जी क्वेश्चन है। तो यहां पर आप सात आठ दस क्वेश्चन एक साथ देखते हैं, तो इस किताब को क्यों रेलवे के लिए अच्छी किताब माना गया, वो बस इसी कारण कि जितना बच्चा सीखे पर कम से कम सीखे तो, इधर उधर भटके तो नहीं। टाइप वाइज किताब से बस यही फायदा हुआ और कोई नहीं। यहां पर देखा जाए क्या होगा, तो जैसे x प्लस टू वाई माइनस का आठ बराबर जीरो और टू एक्स प्लस चार वाई माइनस का सोलह बराबर जीरो। खुल के देखो, खुल के मेरे मासूम से दोस्तों दिख रहा है कि दो का गुणा हो रहा है, दो का गुणा हो रहा है, दो का गुणा हो रहा है। जब दोनों सेम लाइन हो गई, यानी ये जो सेम लाइन है वही लाइन ये हो गई, दैट मीन्स इनफाइनाइट सॉल्यूशन। इस क्वेश्चन का इनफाइनाइट सॉल्यूशन होगा। याद रहे, कॉन्सेप्ट इज द पावर, जो पढ़ता है वो बढ़ता है। ठोको लाइक। चलिए अब यहां से एक अलग खेला होगा और उस चीज को हम सीखेंगे। आपको भर भर के चीजें सिखाई जाएंगी। तो अब फिर से बारी आई कॉन्सेप्ट की। दो से तीन मिनट तक हम खूब सारे फॉर्मूले को देखेंगे, अपनी कॉपी में लिख लेंगे घर में और रटेंगे अच्छे से। हाँ, नहीं रटोगे मैं जिम्मेदार हूं, आप नहीं, आप तो बहुत अच्छे बच्चे हो। देखो एक ये याद करो कि a प्लस बी का whole square, a minus B का होल स्क्वायर होता है two times a square plus B square. बिल्कुल रट के बैठो। यूज कैसे होता है, चलो यूज भी बता दें एज ए एग्जाम्पल। भविष्य में बहुत आएगा क्योंकि अलजेब्रा काफी बड़ा टॉपिक होता है, कई सारे चैप्टर में लगता है। जैसे टू प्लस रूट थ्री का whole square, two minus root three का होल स्क्वायर, तो इसका डायरेक्ट आंसर दो ऐसे लिखो, दो का स्क्वायर चार, रूट थ्री का स्क्वायर तीन, सात दूनी चौदह, आंसर मुद्दा खत्म। यही होता है। पहला पॉइंट समझ में आ गया। दूसरा, a प्लस बी का whole square minus a minus B का होल स्क्वायर, ये फोर ए बी होता है। मान लो आपको डराने के लिए कोनो दे दे कि root five plus root two का whole square minus root five minus का रूट टू का होल स्क्वायर क्या होगा, तो अब ये नहीं कि तुम इसको खोलने बैठो, सीधे चार ऐसे लिखो क्योंकि पैटर्न याद है, root five into root two ऐसे चिपकाओ, सीधे खुल के बोलो चार रूट टेन आंसर, ठोको लाइक बोलो हाँ। तो ये दो फॉर्मूले आपने समझे, इन पे बेस्ड क्वेश्चन को भी आपने समझा। पहले बोलो हाँ। पेशेंस रखना, थोड़ी देर में आपको खुशी मिलेगी। प्यारे दोस्तों, कुछ छोटे भाई बहन वाले फॉर्मूले, जैसे आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा A square minus B square, मैंने भी पढ़ा, आपने भी पढ़ा, यही सत्य। आपने बस इतना ही पढ़ा। अब अगर चार पावर दे दें तो आप डर जाते हो।
दो पावर तक तो, तो खुश रहते हो, चार पावर दिया तो आप डाउन नहीं। आज से आप भोकाल टाइट करेंगे। चार का आधा दो होता है तो पहले दो लिख दो, दो पावर वही पॉजिटिव, दो का आधा एक वो भी पॉजिटिव, और एक प्लस तो लास्ट में एक माइनस कर दो। फिर समझो, जैसे आपको कह दे आठ पावर वाला क्वेश्चन, आठ का आधा खुल के बोलो, पहले चार पावर लिखेंगे सर हम, फिर चार का आधा हम दो पावर लिखेंगे, फिर दो का आधा हम एक पावर लिखेंगे और एक माइनस लिख देंगे। पहले बोलो हाँ। जैसे हमसे कोई कह दे बत्तीस पावर, मेरी बात को आज बढ़िया से सुन लेना, बत्तीस पावर कह दे तो बत्तीस का आधा सोलह लिख देंगे, सोलह का आधा आठ लिख देंगे, आठ का आधा चार लिख देंगे, चार का आधा दो लिख देंगे, दो का आधा एक लिख देंगे, और सारे पॉजिटिव, और इस समाज में सिर्फ अंतिम वाला माइनस में लिख देना। पहले बोलो हाँ सर, अब हम सीखेंगे, क्योंकि बिन फॉर्मूले कुछ ना होवे, सीधी सी बात है। बोलो बोलो, टेल टेल। देखिए अलजेब्रा आपको सीखना पड़ेगा, ये हकीकत है, और अलजेब्रा का कोई अंत नहीं, ये भी हकीकत है। कुछ भी नया मार्केट में लॉन्च हो सकता है, कुछ भी, तो वहां सीखना पड़ता है, समझना पड़ता है, ठीक है, बढ़िया से। अब जिसो ठीक है, ये पहला ये सिखाया वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, उसके बाद ये सिखाया और इंपॉर्टेंट। फिर समझो, अभी बहुत सारे होते हैं पर ज्यादा नहीं लिखवाएंगे, वो धीरे धीरे लिखवाएंगे, एक साथ नहीं, पर ये वाले लिखवा दे। जैसे आपने पढ़ा था बचपन में क्या, A cube plus B cube का फॉर्मूला, तो आपने बिल्कुल रट के बैठे हो, A plus B, A square plus B square minus का ए बी। इसी का दूसरा भाई होता है A cube minus B cube, रट के बैठे हो, ए माइनस बी यहां माइनस तो यहां सारा पॉजिटिव हो जाएगा। फिर आपने पढ़ रखा है ए प्लस बी का whole cube, A cube plus B cube plus three A B और ए प्लस बी, और आपने पढ़ रखा है ए माइनस बी का whole cube, A cube plus B cube, नहीं माइनस में होता, minus three A B A minus B. ये आपने बढ़िया से बिल्कुल रट के बैठे हो। पर पेपर में आप कैसे करना होता है, पेपर में देखो, पेपर में एल्जेब्रिक पैटर्न देखो, होता यही है, आदमी समझ नहीं पाता। देखो इस क्वेश्चन से रिलेटेड कैसे लिख दिया, बहुत बहुत मतलब मजे वाला काम करता है। कहता है क्या, जैसे लिख दिया इकतालीस का क्यूब, सैतालीस का क्यूब, पहले समझो, और यहां इकतालीस का स्क्वायर, सैतालीस का स्क्वायर, और ये इकतालीस गुणे सैतालीस, कहता प्रभु वैल्यू बताओ।
अच्छा एक चीज समझना, एक माइनस का सिंबल होगा इसमें, इकतालीस गुणे सैतालीस। अब यहां वाली जो इकतालीस सैतालीस इनकी वैल्यू ही लिख देता है निकाल के, कहता है देवता सॉल्व करो। ये सब आप सीखोगे शुरुआत के चैप्टरों में, अलजेब्रा में नंबर सिस्टम और उसके आगे डेसिमल और दुनिया भर के नहीं चैप्टर हैं, सर्ड्स एंड डेसेस, ये भी हमारे काम आएंगे। तो यहां देखो A cube plus B cube, A square plus B square minus का ए बी, तो इसका ये, ये चीज से भाग दी जा रही है और ये ऊपर लिखा है तो बचा क्या ए प्लस बी। सीधे आंसर आप इकतालीस प्लस सैतालीस लिखेंगे। बात समझ में आ रहा है? तो इनका आज की चलन में ऐसा यूज चल रहा है, तो इन दोनों का यूज तो ऐसा ही चल रहा है मार्केट में। अब इन दोनों का यूज बदल गया है मार्केट में, देखिए इन दोनों का यूज भी बदल गया है। इन दोनों का यूज कैसे, आपसे कहेगा A cube plus B cube बताओ, रटा ये रहा है तो A cube plus B cube, तो दिमाग में तो यही कीड़ा काटता है। ये कीड़े की जगह आज से ये भी कीड़ा काटना चाहिए कि आपका ए प्लस बी का होल क्यूब होता है माइनस का three A B A plus B होता है। जैसे हमसे कोई कहते हैं A cube minus B cube, तो ये भी फॉर्मूला हमें मालूम होना चाहिए कि A minus B cube plus का थ्री ए बी माइनस का ए बी होता है। तो ये जब आपको याद होंगे तभी आप बादशाह होंगे, बाकी वैसे भी आप अपने एरिया के बादशाह ही होंगे, यही बात हकीकत है। पहले बोलो हाँ। फिर देखो आजकल ये भी चलन चल रहा है A square plus B square की वैल्यू। अब ए स्क्वायर बी स्क्वायर की वैल्यू कुछ लोग ये भी याद करते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस का टू ए बी, और कुछ लोग ये भी याद करते हैं कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर प्लस का टू ए बी। दोनों अपनी जगह सही, दोनों अपनी जगह सही है और दोनों को हमें ध्यानपूर्वक याद रखना चाहिए। अब देखो डिपेंड करता है कब कहां पर, मान लो ए प्लस बी दिया गया ए बी तो ये वाला लगेगा, ए माइनस बी और ए बी तो ये वाला लगेगा। दोनों का काम एक ही है, ये बात हमेशा याद रखिए। बोलो बोलो टेल टेल। तो मेरे प्यारे देशवासियों चैन से सोना है तो जाग जाइए। चलिए तो अब हम क्वेश्चन की ओर आएंगे। क्वेश्चन, अरे अभी तो क्वेश्चन के साथ तो खेला होगा स्पीड से जिसे कहते हैं। अभी बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं, उन्हें हम धीरे धीरे चर्चा करेंगे। थोड़े इसलिए लिखवा दिए जो मासूम से बच्चे बेसिक बेसिक बोलते हैं उनके लिए अच्छा रहे। अब जैसे ये क्वेश्चन है, कहता है ए माइनस बी का मान क्या पच्चीस होगा, मुद्दा खत्म। कैसे, A square minus B square तो ये होता है A minus B A plus B, और नीचे ए प्लस बी, ये इसका इसका हैप्पी बर्थडे हो गया यानी कैंसिल हो गया। This value is equal to twenty five, यही आंसर। अरे ठोको लाइक बोलो हाँ। चलिए मेरे मासूम से दोस्तों, अब जैसे ये क्वेश्चन है, ये आप विश्वास नहीं मानोगे, यहां पर RRB GROUP D लिखा है, सेम क्वेश्चन एसएससी के एग्जाम में। इसीलिए मैं कहता हूं अलजेब्रा ट्रिग्नोमेट्री जो सीबीटी टू की तैयारी कर रहा है वो एसएससी का भी पढ़े। यूट्यूब में किरण का भी कंप्लीट करा रखा है, यूथ का भी कंप्लीट प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, ठीक है, तो आप पढ़ सकते हो। देखो मासूम से दोस्तों कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करना। जैसे ये क्वेश्चन है, ऐसे में क्या है कि जब भी कह दे कि इन दोनों का सम एक है तो बताओ ये क्या, तो ऐसे केस में इसको शून्य कर दो, जीरो। जब इसको जीरो किया तो x की वैल्यू वन हो गई, जब y बराबर जीरो तो ये निपट गया, ये जीरो निपट गया। अब x बराबर वन तो वन माइनस वन जीरो आंसर, आपका कीमती समय बच जाएगा। बोलो बोलो, टेल टेल दया, 59 का आंसर यही आएगा। चलिए 59 के बाद 60। अब कहते हो सर यहां पर हम का सी को जीरो कर सकते हैं, यहां सी को जीरो करोगे तो स्वयं मुद्दे में आ जाओगे। अब बताओ सी को कैसे जीरो कर दोगे, वो तो जीरो नहीं कर सकते। तो बोलो टिल टिल, हाँ। अब सी को जीरो किया तो सारे ऑप्शंस क्या ऑलमोस्ट सभी आपको सेम ही दिखेंगे। तो यहां पर आप क्यूबिक को खोला करो, जरा सी क्यूबिक खोलना है आपको, सी क्यूब तीन का क्यूब सत्ताईस माइनस तीन गुणे थ्री इंटू सी और सी माइनस सेवन। सावधान रहे, सतर्क रहें, शॉर्टकट बताएंगे, चिंता मत करो, खेलेंगे हमारे साथ। सी क्यूब ऐसे रखो, अभी शॉर्टकट बताएंगे, काला जादू जिसे कहते हैं। इनका भरत मिलाप कराओ, माइनस का नाइन सी स्क्वायर हुआ, फिर इसी के आगे बढ़ जाओ। अच्छा ये तीन लिखा है, हमें सात दिख रहा है पर तीन ही लिखा है। सत्ताईस प्लस का सत्ताईस सी हो जाएगा और माइनस का सत्ताईस हो जाएगा, यही आंसर। अब सर आप क्या भरत मिलाप वाली बात कर रहे थे, कैसे काला जादू सिखाएंगे, समझो। जब बच्चा आप a प्लस बी का होल क्यूब देखते हो, एक्चुअल में इसमें तो सारा पॉजिटिव रहता है, पर जब a माइनस बी वाला क्यूब देखते हो तो आप देखते होगे पहला वाला वेरिएबल पॉजिटिव में रहता है, दूसरा निगेटिव में रहता है, तीसरा फिर पॉजिटिव में रहता है, चौथा वेरिएबल निगेटिव में रहता है। ये माइंड में रखो, मतलब पहला वेरिएबल पॉजिटिव में तो देखो ये वैल्यू पॉजिटिव में, दूसरा निगेटिव में, तीसरा पॉजिटिव में, चौथा निगेटिव में, ऐसे चलता है पैटर्न में। अगर आप वास्तव में एक्सपर्ट बनना चाहते हो, यहां माइनस में तो ये तो होगा नहीं, प्लस माइनस प्लस माइनस ये हो जाएगा, प्लस माइनस प्लस माइनस। अब यहां खतरा है तो खतरे को भापते हुए आप जानते हो कि तीन का क्यूब सत्ताईस होता है तो नौ के होने के चांसेस नहीं है। जब मान लो दो ऑप्शन सेम है तो कुछ ना कुछ तो सोचना ही पड़ेगा। और फिर देखो प्लस माइनस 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 नहीं, यानी C is the right answer of this question. आप ऐसे भी ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हो। भाई तीन का क्यूब सत्ताईस होता है वो तो छूट के जाएगा नहीं कहीं पर भी, तो माइनस नौ तो आएगा ही नहीं। पहले बोलो हाँ, क्लियर है? क्वेश्चन की ओर इकसठ नंबर, देखिए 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 दया, इकसठ नंबर, यहां प्लस सारे ऑप्शंस प्लस, तो कौन सा खेला? कोई खेला नहीं, चुपचाप इसको सॉल्व करेंगे, तो सॉल्व करेंगे। जब सॉल्व करेंगे तो ये एस क्यूब हो जाएगा, दो का क्यूब आठ होगा, तीन ऐसे होगा, एस इंटू टू होगा और एस प्लस टू होगा। प्यारे दोस्तों एस क्यूब ऐसे, यहां आ जाओ, इनका भरत मिलाप करा दो, यानी सिक्स एस स्क्वायर हो जाएगा और चार त्याए बारह, बारह एस हो जाएगा और आठ ऐसे हो जाएगा। S cube six x square plus twelve S plus eight is the right answer. बोलो बोलो, टेल टेल। तो सिक्सटी वन का आंसर जो होगा मेरे प्यारे दोस्तों, S cube six x square plus twelve S plus eight is the right answer. ठोको लाइक, बोलो हाँ। चलिए इकसठ के बाद बासठ नंबर क्वेश्चन, मेरे प्यारे मासूम से दोस्तों, खेलो मगर प्यार से। अब इसका आंसर क्या आएगा? ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, लेकिन इसके लिए पांच मिनट आपको सीखना पड़ेगा, यानी कॉन्सेप्ट। और जब कॉन्सेप्ट सीख जाओगे तो आपको क्या मिलेगी? खुशी मिलेगी। ठीक है, समझो प्यारे दोस्तों, यहां जो कॉन्सेप्ट लिखवा रहे हैं इसको बढ़िया से लिख लेना। इस पैटर्न के अभी दस बारह क्वेश्चन आएंगे, सब यूं ही उड़ा देंगे। पहले समझो, जैसे A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A का मान, इसका मान बिल्कुल रट के बैठो, एक बटा दो under root A minus B का होल स्क्वायर, ये आपके लिए नया भी हो सकता है, बी माइनस सी का होल स्क्वायर, सी माइनस ए का होल स्क्वायर। ये पहला पॉइंट। इसी में बच्चा ये भी आता है, ये वैल्यू अगर जीरो के बराबर कह दे, अगर ये वैल्यू जीरो के बराबर कर दे, A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, या दिस वन जो दिख रहा है और कह दे प्रभु जीरो के बराबर है, तो याद रखना इस केस में ए बराबर बी बराबर सी बी होता है।
कॉपी में अच्छे से नोट्स बनाना, क्योंकि बहुत ज्ञान की जरूरत होती है इन सब चीजों। ये पहला पॉइंट आपको क्लियर हो जाना चाहिए। दूसरा पॉइंट क्या है बच्चा, जैसे A cube plus B cube plus C cube minus का थ्री ए बी सी। अब ये क्या होता है, इसके खूब सारे फॉर्मूले होते हैं। पहला फॉर्मूला जैसे A plus B, A plus B plus C, A plus B plus C का होल स्क्वायर माइनस का three A B plus B C plus C A. पहला फॉर्मूला मेरे देवताओं, इसे याद करना, बिल्कुल याद कर लेना, घोल के पी लेना। दूसरा फॉर्मूला इसका ये होता है, दूसरा यही लिखा होता है A square plus B square plus C square minus का A B minus B C minus का सी ए। इसे भी घोल के पी लो। तीसरा फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है इसका, A plus B plus C. जब ए बी सी की सेपरेट वैल्यू दी जाती है अलग अलग कि ए बराबर इतना बी बराबर इतना, तब ये तीसरा फॉर्मूला होता है ए माइनस बी का whole square, B minus C का होल स्क्वायर और सी माइनस ए का होल स्क्वायर। जब ए की पर्टिकुलर वैल्यू हो, बी की पर्टिकुलर वैल्यू हो, सी की पर्टिकुलर वैल्यू हो, तो इसको लगाइए। ये तीन हो गए। चौथा, चौथा कहता है कि प्रभु अगर इफ यदि A plus B plus C बराबर शून्य है, अगर ये A plus B plus C हमारे जीरो के बराबर हो जाता है, उस केस में मेरे प्यारे दोस्तों ये सारी की सारी वैल्यू क्या होगी, जीरो के बराबर हो जाएगी, ऐसा माना जाता है। इसका मतलब यहां से हमारे सामने A cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी के आएगा, ये वैल्यू हमारी आएगी। बिल्कुल घोल के पी जाओ इस पेज को। माना जाता है कि एसएससी के एग्जाम में कम से कम पचासों क्वेश्चन इसी से ही होते हैं, पचासों, एक दो नहीं, पचासों क्वेश्चन इसी से ही होते हैं। ये बात अच्छे से याद रखना, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट इज द पावर, ये बात हर एक बच्चा याद रखे। अब क्वेश्चन नंबर बासठ में हम आएंगे, 62 में, यदि a plus B plus C बराबर जीरो तो इसका मान क्या होगा। अब याद रहे अभी आपको प्रचंड ज्ञान दिया गया, अगर ये वैल्यू जीरो के बराबर है तो बिल्कुल सेट कर लो ए प्लस ए का क्यूब, बी का क्यूब, सी का क्यूब जो होगा वो थ्री ए बी सी के बराबर होगा। और दूसरा बात, दूसरा बात A cube plus B cube plus C cube, इसका जो होल स्क्वायर होगा वो इसके स्क्वायर के बराबर होगा, यानी nine A square B square और C square is the right answer. अन्यथा ऐसे क्वेश्चन को देखकर आप डर जाओगे, कहोगे सर वाई दिस कोलावरी कोलावरी डी, समझ गए? पहले बोलो हाँ। एक बच्चा कहता है कि सर, एक बच्चा कहता है, मासूम सा बच्चा है, कि सर ये a बराबर b बराबर c क्या? हे देवता, याद रहे कि अगर a square plus B square plus C, मतलब इसका ये वाली कंडीशन आती है कि a square plus B square plus C square बराबर A B plus B C plus C A, तो याद रहे ये चीज जहां दिख जाए तो समझ जाना कि ये ए बराबर b बराबर c। इसी का दूसरा रूप क्या होता है कि दिस बराबर दिस, अगर जीरो के बराबर बोल दे तो बिल्कुल माइंड में याद रखना कि a बराबर b बराबर c के होता है इस पैटर्न में। अगर नहीं याद है तो आप स्वयं जिम्मेदार हैं। और खेला होबे खेला होबे। देखिए 63 कहता भैया इसको सॉल्व करो। अब देख रहे हो, देख रहे हो फर्जी क्वेश्चन, एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस वाई स्क्वायर माइनस का टेन एक्स वाई इत्थे आया बराबर जीरो के। कहते हैं क्या, कहते हैं x माइनस पांच वाई का होल स्क्वायर बराबर zero, A square plus B square minus का टू ए बी। तो कहते हैं x upon y is equal to पांच बटा एक। अरे ये जीरो के तो x बराबर पांच वाई, तो x बटा y बराबर किसके, five by one is the right answer. दो हजार इक्कीस क्वेश्चन ठोको लाइक दो हजार इक्कीस, दो हजार इक्कीस, दो हजार इक्कीस दया। अब जैसे ये क्वेश्चन आया, अब ये क्वेश्चन आया तो सर क्या आपने आज इसका कॉन्सेप्ट बताया? मैंने कहा मेरे मासूम से दोस्तों, चैन से सुना है तो सीख लेना है। जी हाँ, चैन से सुना है तो सीख लेना है। मैंने आपको उतनी देर से यही कॉन्सेप्ट जब लिखवा रहे थे तो कुछ बच्चे कहते सर आगे बढ़ो, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट। यही है मेरे भाई, मेरे देवताओं। टाइम बच्चा कहता नेक्स्ट नेक्स्ट, तो देखो नेक्स्ट के चक्कर में पहुंच गए। चलिए अब ये क्वेश्चन कैसे करें मेरे प्रभु। ये जो एक्स क्यूब वाई क्यूब की वैल्यू होती है प्रभु, वो x plus y, x square plus y square minus x y, कहते हैं इसका, इसका हैप्पी बर्थडे यानी one upon x plus y होगा। और देखा जाए बारह सात उन्नीस, one upon nineteen is the right answer, one upon nineteen is the right answer of this question. Sixty four का जो सही आंसर होगा एक बटा उन्नीस होगा, एक बटा उन्नीस होगा। बोलो मगर प्यार से। चलिए चौसठ के बाद पैंसठ नंबर।
65, अरे अभी तो खेला चालू हुआ है देवताओं। 25/1/2021 क्वेश्चन। अब देखो यहां आप हिंदी इंग्लिश मत कहना कि सर हमें इंग्लिश, इंग्लिश प्रोवाइड करो, का मान ज्ञात कीजिए, that means find the value of this one, find the value of this one, right. First of all guys आपको एक चीज समझना चाहिए कि ये हमारा एक पैटर्न को डिनोट कर रहा है, क्या? A B C, A plus B plus C का होल स्क्वायर होता है A square plus B square plus C square plus का two A B B C C A. लेकिन यहां माइनस का टू ए बी लिखा है, या तो ए निगेटिव होगा या बी होगा, पहले समझो। फिर टू ए सी लिखा है तो टू ए सी प्लस का लिखा है, यानी इन दोनों को पॉजिटिव रख रहे हैं, इसे निगेटिव इसे पॉजिटिव। ये हो गया। एक बार खोल के जरूर चेक कर लो, A square plus B square plus minus का टू ए बी सही है, माइनस का टू ए बी ठीक है, प्लस का टू ए सी ठीक है, माइनस का टू बी सी सही है, यानी A minus B plus C का होल स्क्वायर। और यहां हमें ए बी सी की वैल्यू ऊपर से दी गई है देवताओं, ऊपर दी गई है, माइनस का एक्स क्योंकि माइनस लगा है, minus minus plus two x minus one. कहते हैं इसका, इसका happy birthday, two x plus two y minus one का whole square is the right answer. इस क्वेश्चन का आंसर आएगा two x plus two y minus one का whole square is the right answer of this question. Question number 65 का आंसर यही आएगा, यही आएगा, यही आएगा। ठोको लाइक बोलो हाँ, अरे ठोको लाइक बोलो हाँ। क्वेश्चन नंबर 66, ये एग्जाम में बहुत आया है, इस पैटर्न का क्वेश्चन बहुत आया है, बहुत क्या बहुत ही आया है। तो प्यारे दोस्तों अब इस पैटर्न के बारे में थोड़ा विस्तार से हम बताएंगे। तेजी से बताओ कि इसका पैटर्न का विस्तार बताया जाए कि नहीं। चलिए तो इसका विस्तार से बताया जाएगा, तो ये क्वेश्चन आप ओरल कर लोगे जब विस्तार से बताएंगे, और कहो तो शॉर्टकट तो शॉर्टकट दिखा दें, जैसा आप काला जादू सीख। फिलहाल हम इसको विस्तार से बताने जा रहे हैं। तो हैंड डाल लो महा कॉन्सेप्ट, यानी पचासों क्वेश्चन का लॉजिक, और आज के सेशन का 30 क्वेश्चन का लॉजिक आपको एक साथ देने जा रहा हूं। आज के सेशन के 30 क्वेश्चन के लॉजिक आप धीरे-धीरे इनको रटना घर में बैठ के एक साथ बिल्कुल proper. x plus one by x बराबर अगर ए लिखा हो तो कहते हैं भाव एक का दो बताओ, तो कहते हैं ये हो गया ए स्क्वायर माइनस का टू, भाव एक का तीन बताओ, x cube plus one by x cube बराबर ए क्यूब माइनस का थ्री ए, और फिर कहते हैं भाव एक का यहां पॉजिटिव है तो माइनस बताओ। ठीक, अब कुछ बच्चों को ये चीज समझ में नहीं आई, ये कहा दे दिया प्रभु दीनानाथ। देखो एग्जाम्पल ले लेके बताएंगे, कुछ ज्यादा अच्छा लगेगा। देवताओं अगर कह दे x plus one by x बराबर चार और कह दे प्रभु find x cube plus one by x cube बता दो, तो तुम घबरा गए कि सर why this Kolaveri D. अरे देवता ये चार लिखा है, हमका ये चाहिए, तो चार का क्यूब माइनस तीन गुणा चार, चौसठ में बारह, बावन आंसर आया। फिर देखो कितना बड़ा वाला है एग्जाम्पल। अब ऐसे कहता है प्रभु x square plus one by x square बराबर सात, तो find x cube plus one by x cube. अब बच्चा और टेंशन में, सर ये तो आपने पढ़ाया ही नहीं, why this Kolaveri D. और टेंशन में आ गए कि हमने पढ़ाया नहीं। बोलो हाँ, बोलो हाँ। तो बच्चा, अब बच्चा टेंशन में, सर हमको तो बताया ही नहीं, आ, हम आपसे गुस्सा है। तो फिर हम कहते हैं देवताओं सही से रटा करो, अगर ये ए है तो आपके सामने प्रभु ये क्या है, आप कहोगे सर ये तो ए स्क्वायर माइनस का दो है, दो यहां जोड़ेंगे तो सात दो नौ हुआ, यानी ए बराबर प्रभु तीन हुआ। अब हमका ये चाहिए प्रभु ए क्यूब माइनस का थ्री ए, यानी तीन का क्यूब सत्ताईस माइनस तीन गुणा तीन, यानी देवताओं अठारह चाहिए। पर बच्चा घबरा जाता है और कहता है why this Kolaveri. समझ गए प्रभु? तो इनको याद करना पड़ेगा और बड़े पेशेंस से, आपके अगर माइंड में सेट है तो आपके आंसर इतने क्लियर आएंगे, कभी आपको टेंशन नहीं होगी। पहले बोलो हाँ। चलिए अब मेरे देवताओं इसी में एक और आता है माइनस वाला भी, यहां लिखेंगे। या ऐसा करते हैं हमारे पास जगह बहुत है सर, कैसे? छूमंतर।
जगह बहुत है, आपके सामने बढ़िया दिख रहा होगा। मेरे मासूम से दोस्तों इसी का दूसरा भाई आता है क्या, x minus one by x बराबर बी। अभी ये समाज प्लस का था, अब ये समाज माइनस का आ गया। ये माइनस, जब माइनस का स्क्वायर करते हो तो वो प्लस में ही होता है, तो ये स्क्वायर वाले जितने भी कहीं दिखेंगे ऐसे वो पॉजिटिव हो जाते हैं, बट इसके हिसाब से ये वैल्यू बी का स्क्वायर प्लस टू हो जाएगा। यहाँ ए स्क्वायर माइनस टू, यहाँ बी स्क्वायर प्लस टू। बच्चा इसी में कंफ्यूजन में है, ये वैल्यू दूसरी है, ऐसे लेना है। अब ऐसे एम आएगा x cube minus one by x cube, तो ये बी क्यूब प्लस का थ्री बी होगा। और देवताओं अगर x plus one by x चाहिए, under root b square minus का फोर होता है। ये भी आपको धैर्यपूर्वक सीखना चाहिए। अब मान लो इसमें क्वेश्चन आ जाए, इसमें भी आपको डरना नहीं, बनाना है, बनाओगे आंसर आएंगे। धीरे धीरे जब हम खूब सारे सीखेंगे तब आप समझ जाएंगे। पहले बोलो हाँ, ठीक है। राहुल मौर्य, आपका मुद्दा बाद में, अभी पहले हम पढ़ाएंगे। हाँ राहुल मौर्य जी, आर एस अग्रवाल आप यूपी टेट सी टेट के लिए पढ़ रहे हैं, पढ़िए, बहुत अच्छी किताब है, ठीक है। उसी से आता ही है, ये आपको अच्छे से मालूम है। UP TET, C TET, super TET, दुनिया टेट, ठीक है, क्लियर कॉन्सेप्ट। अभी प्रभु और समझो, मेरे प्रभु और समझो, और समझो। फिर इसके बाद मार्केट में नया चल रहा है, नया क्या चलता है कि x बराबर, पहले समझो, x बराबर under root plus under root b, इस पैटर्न पे। तो कहता है कि प्रभु x plus one by x क्या होगा, x minus one by x क्या होगा। मतलब ये देकर पहले ये, फिर वो जो पहले बताया उसमें क्यूबिक क्यूबिक पूछ देता है। तो याद रहे, डायरेक्ट आपको याद रखना है कि अगर a और b का जो अंतर है, इफ a माइनस बी का अंतर वन है, तो डायरेक्ट याद रखना ये टू अंडर रूट ए होता है, ये अंडर रूट बी होता है। एक बच्चा आया मेरे पास, कहता है सर पेपर में तो क्वेश्चन ऐसा आता है टू प्लस रूट थ्री और अब x plus one by x और माइनस का बताओ। हम हो गए यार ये तो हमने कभी पढ़ाया ही नहीं, तो ये पढ़ाते रहे, मरे में ये आ गया आए। फिर हमने कहा मेरे मासूम से बच्चा सही से देखोगे तो तुमको अगर अंडर रूट में ले जाओगे दो को तो कुछ ये दिखेगा, और चार और तीन का अंतर एक ही दिखेगा, तो दो का डबल चार और एक है डबल टू रूट थ्री।
अब वो बच्चा परेशान कि ये कैसे हुईगा, तो बात समझो। अब ये ना कर दो तुम, तुम कभी-कभी खेल जाते हो। अगर मान लो क्वेश्चन ये आ गया एक्स सात माइनस चार रूट थ्री ये वाला, अब कोई कह दे x plus one by x बताओ, तो सात का डबल चौदह ही होगा। पर बच्चा इतना कंफ्यूज, इतना कंफ्यूज कि टीचर को भी कंफ्यूज कर दे। क्यों सर? आप ही तो पता है रहा हो कि एक हेर अंतर एक होगा, एक हेर यहां अंतर एक तो चला गया, अब यहां तो सर एक अंतर नहीं। अरे देवता सही से देखो तो दया, अंडर रूट सात का स्क्वायर उनचास होगा, चार सोलह ते अड़तालीस होगा, और देवताओं अब अंतर एक होगा। समझ रहे ना? तब आप डायरेक्ट करेंगे, हवन नहीं करेंगे, डायरेक्ट सॉल्व करेंगे। समझ गए? पहले बोलो हाँ, बिल्कुल बी स्क्वायर प्लस फोर होता है, बिल्कुल सही है। सारे कमेंट पे ध्यान रखता हूं, जो ये सोचे कि हमें ध्यान नहीं दिया जा रहा, इग्नोर मारा जा रहा, ठीक है। बोलो हाँ। यहां माइनस होता है, यहां प्लस होता है। चेक करने के लिए मैंने छोड़ दिया था, समझो। अभी और समझो दया, और समझो, ये हो गया। इसी में अब क्या होता है, हायर पावर आती है, x की power n plus one by x की पावर n बराबर a। तो याद रहे इसकी आधी पावर में अगर जाना है तो ये होता है अंडर रूट, आधी पावर में जाना है तो ये होगा a plus two और x की power n by two minus x की power n by two under root a minus two होता है। ये भी हमें मालूम होना चाहिए। और ये भी मालूम होना चाहिए, जैसे मान लो आपसे कहते हैं x की पावर चार प्लस वन बाई एक्स की पावर चार बराबर ए बोल दे, अगर हमें स्क्वायर फॉर्म में पॉजिटिव में जाना है तो ये under root a plus two होगा, इसका दूसरा भाई आएगा x square minus one by x square, ये under root a minus two होगा। दो से आधा एक में आना इधर साइड में, तो ये x plus one by x बराबर, अब इसका नया नाम b दे दो तो ये हो जाएगा b plus two, और इसी का दूसरा भाई अगर निकालना है तो वो हो जाएगा under root b minus two. तो ये सब चीजें हमें धैर्यपूर्वक याद रखनी है। फिलहाल ये बहुत होता है, ये इतना नहीं होता, ये बहुत होता है, पर अभी हमें क्वेश्चंस कराने हैं तो हम उस हिसाब से खेलेंगे, समझ गए। चलिए पहले मेरी बात को सीखेंगे मगर प्यार से। तो पैंसठ के बाद ये कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्ट, क्वेश्चन नंबर 66 बहुत प्यार से पढ़ेंगे, बहुत प्यार से पढ़ेंगे। कहता है दिस बराबर दिस वन। प्यारे दोस्तों x की पावर चार प्लस माइनस एक्स की पावर चार, तो यहां पर x की पावर चार प्लस वन बाई एक्स की पावर चार जो कि ग्यारह सौ चौवन का हो गया।
ग्यारह सौ चौवन का हो गया। अब धैर्यपूर्वक देखो, ग्यारह सौ चौवन का आधा होगा x square plus one by x square, तो ये जो वैल्यू लेंगे वो अंडर रूट ग्यारह सौ चौवन प्लस दो यानी ग्यारह सौ छप्पन हो जाएगा, ग्यारह सौ छप्पन हो जाएगा। अब बताओ ग्यारह सौ छप्पन किसका स्क्वायर होता है? तो चौंतीस का स्क्वायर होता है, थर्टी फोर का। किसका होता है? थर्टी फोर की थर्टी एट। सोचो दया, सोचो सोचो, ग्यारह सौ छप्पन किस वैल्यू का स्क्वायर होता है? बच्चा बच्चा बताएगा, बच्चा बच्चा बताएगा किसका होता है। चौंतीस का स्क्वायर, जैसा कि मैंने बोला है। अब कह दो सर हमको नहीं मालूम, तो स्क्वायर यूट्यूब में सर्च कर लो, Prakash Sir math, सीख जाओगे। और वैसे भी हम थोड़ा जानते हैं कि छत्तीस का स्क्वायर कितना होता है, बारह सौ छियानवे, पैंतीस का हम जानते हैं, चार तेरह बारह, बारह सौ पच्चीस, ओ से कम है यानी चौंतीस है, समझदार हो। अब हमका एओमा जाना है तो x plus one by x under root चौंतीस प्लस दो छत्तीस, बाहर आया छः, six is the right answer of this question. यहां थोड़ा स्क्वायर का खेला है बच्चा, जो पढ़ेगा वो बढ़ेगा। हर चीज सिखाएंगे मगर प्यार से सिखाएंगे, मोहब्बत के साथ सिखाएंगे। जी हाँ दोस्तों, मैं चाहता तो अब तक की डेढ़ सौ क्वेश्चन कर चुका होता, पर नहीं किया, क्योंकि सारा उद्देश्य है कॉन्सेप्ट। बिना कॉन्सेप्ट के कुछ नहीं होता, बिना कॉन्सेप्ट के कुछ नहीं, बिना कॉन्सेप्ट हम तो तेजी से पढ़ा दे, का फायदा जब तुमका समझ में ना आए, बताओ का फायदा कि समझ में ना आए, तो तेजी से पढ़ा दे, बोलो बोलो टेल टेल, पर नहीं ऐसा करेंगे Prakash Sir कानपुर वाले। जी हाँ, मैं यानी प्रकाश थी कानपुर वाला, इसे मैं बोलता हूं ए प्लस का है तो ये होता है ए क्यूब माइनस के थ्री ए गया, उसके बाद कुछ नहीं करना है, रख दो माइनस छह का क्यूब माइनस का दो सौ सोलह और छह त्रिक अठारह माइनस माइनस यानी माइनस का वन नाइनटी एट। क्या आप लोग ऐसे ही आंसर दे रहे हो कि नहीं, पहले ये बताओ। जैसे मेरा माइनस का वन नाइनटी एट आया वैसे आपका आया कि नहीं आया, सभी लोग बोलो। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर, जी हां क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट पढ़ेगा इंडिया हमारे साथ।
कहता है उस मान का चयन करो जो निम्नलिखित व्यंजक के स्थान पर आएगा, यदि दिस बराबर this one. Select the value which is in the following expansion will replace this one. मेरे प्यारे दोस्तों, आज ही हमने आपको कॉन्सेप्ट बताया था। कॉन्सेप्ट में साफ शब्दों में लिखा था if a plus B plus C बराबर अगर जीरो है, आपसे कोई कह दे A cube plus B cube plus C cube का मान, तो सीधे याद रखना, डायरेक्ट डायरेक्ट याद रखना क्या होगा, थ्री ए बी सी होता है। यानी ये जो थ्री है वही इसका आंसर होगा। The right answer of this question guys three A B होगा। बोलो हाँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 68 के बाद 69 नंबर। ये क्वेश्चन एसएससी के ही सारे क्वेश्चन होते हैं जो पूछे जा रहे हैं रेलवे में अलजेब्रा के। साफ सुथरी बात है, एसएससी में पूछा भी गया है। तो कहता है भैया इसका मान क्या होगा, विचार करें, विमर्श करें। देखो कैसे, ये, ये और यहां पर वो सी भी लगा हुआ है, ये खतरे की जड़ है। तो देखो इनको जब जोड़ोगे तो a plus B plus C तीनों से कॉमन आ जाएगा, और ये a, ये b और वो c, तो फिर से वही चीज आएगा, तो ये होल स्क्वायर हो जाएगा और ये वैल्यू हो जाएगी 45 प्लस 75 प्लस 105। मेरे मासूम से दोस्तों 105, 75, 180, 180 और 45 यानी 225, यानी a plus B plus C का होल स्क्वायर बराबर 225। अब हमसे कहता है a plus B plus C का मान क्या होगा, 15। A plus B plus C का मान क्या होगा, 15 होगा। A plus B plus C का मान क्या होगा, 15। और दोस्तों, दोस्तों ये 45, अब देखो हमें मालूम चल गया a plus B plus C का मान 15 है, ये हमें मालूम चल गया, यानी ये चीज हमको मालूम चल गई 15 होगी, ये चीज मालूम चल गई 15। तो 15 से 45 में भाग दो, a बराबर किसके, 3 के। 15 से 75 में भाग दो, b बराबर 5 के, और 15 से 105 में भाग दो, c बराबर 15 सत्ते 105 यानी 7 के। पहले बोलो हाँ। और दोस्तों कहता है a square plus B square plus C square, इसका मान क्या होगा, ए स्क्वायर यानी 3 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर, 7 का स्क्वायर। 3 का स्क्वायर बच्चा बच्चा 9 जानता है, 5 का 25 जानता है, 7 का 49 जानता है। 9 5 14, 14 और 9 समझ गए होंगे, 4 2 6 2 8, 83 is the right answer of this question. Now the right answer of this question मेरे प्यारे दोस्तों 83 होगा, 83। चलिए एक बच्चा बार बार कमेंट कर रहा सर कहां से लाइव है, अरे अपने घर से लाइव है, मुद्दा खत्म, प्यार से पढ़िए।
69 के बाद 70 नंबर, पढ़ने पे फोकस नहीं है, कहां से लाइव है, वाह। अब हम बत, तुम्हें लोकेशन भी बता दे कहां आए। कहता है ये तो इसका मान क्या होगा। मेरे मासूम से दोस्तों, बहुत फेवरेट क्वेश्चन है ये एसएससी के एग्जाम का, बहुत पूछा गया है और रेलवे में भी आ रहा है, क्योंकि RRB JE में जब पूछा गया तो आप समझ रहे हो। सर करना क्या है समझो, एक आपको प्रॉपर्टी मालूम है कि a plus B plus C बराबर जीरो। पहले बोलो हाँ, इसको देखकर आपको किसकी याद आती है, a cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी की याद आती है। पहले बोलो हाँ सर ये बात तो सही, हमें ये याद आ रही है। अब मैं आपसे एक छोटी सी बात कहना चाहता हूं, छोटी सी बात कहना चाहता हूं, छोटी सी बात, छोटी सी बात। अगर यहां माइनस हो जाए, अगर यहां माइनस हो जाए, बोलो बोलो, अगर c हमारा दोनों में माइनस हो जाए तो यहां पर भी ये माइनस हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बोलो बोलो, ये भी बात सही है। इसका मतलब इसे आप ए की नजर से देख लो, इसे बी की नजर से और इसे सी की नजर से देख लो। तो जब, जब नजर से देखोगे तो x बराबर हो जाएगा a का क्यूब, x बराबर a का क्यूब, y बराबर b का क्यूब और z बराबर हो जाएगा c का क्यूब। पहले बोलो हाँ, x बराबर a का क्यूब, y बराबर b का क्यूब, z बराबर c का क्यूब हो जाएगा। बोलो मगर प्यार से। और जब ऐसा हो जाएगा तो यहां जो ये क्यूबिक लिखा है वहां रिप्लेस कर दो, x plus Y minus का z हो जाएगा, माइनस का तीन ऐसे। अब हम a की बात करते हैं तो a की वैल्यू तो ये है, यानी x की पावर वन बाई थ्री। B की वैल्यू देखें तो b की वैल्यू क्या है, y की पावर वन बाई थ्री। C की वैल्यू देखें तो z की पावर वन बाई थ्री होगा। पहले बोलो हाँ मासूम से दोस्तों। अब दोनों साइड क्या कर दो, होल क्यूब कर दो, यहां पर भी होल क्यूब कर दो और यहां पर भी होल क्यूब कर दो। तो ये हो गया x plus y minus z का होल क्यूब, और ये माइनस तीन का क्यूब होता है माइनस का सत्ताईस, यानी twenty seven x into y into z. और मेरे प्यारे देशवासियों, चैन से सोना है तो सीख लेना है। ये हो गया। अब ये इत्थे आएगा, कित्थे, इत्थे आएगा, यानी x plus y minus z का whole cube twenty seven x y z is equal to zero. कैसा लगा ये क्वेश्चन पहले बताइए। यही इसका एक सॉल्यूशन है और ये बेहतर सॉल्यूशन।
यही इसका सोल्यूशन है और इसे बेहतर सोल्यूशन कहते हैं। तो प्यारे दोस्तों, बहुत अच्छा समझ में आ रहा होगा ऐसा माना जाता है, और इसे बढ़िया से सीखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे और सीखेगा इंडिया हमारे साथ। 70 के बाद 71 नंबर, अरे अब तो खेला है खेला। 71 नंबर, 71 नंबर, 71 नंबर। कहता प्रभु ये बराबर दिस वन, तो आंसर क्या? तो याद रहे मेरे देवता, एक कॉन्सेप्ट याद रखना, if a plus B plus C बराबर जीरो, जब भी ऐसे पैटर्न के क्वेश्चन दिखें, ए बराबर वन, बी बराबर वन, सी बराबर माइनस टू, याद रहे कि जब भी ये रखो तो denominator does not equal to zero. अगर मान लो डिनोमिनेटर जीरो हो जाए तो वैल्यू बदल दो, एक बराबर एक, दो और सी बराबर माइनस तीन, यानी बाकी जो तुम्हारी श्रद्धा हो, इन तीनों का योग जीरो होना चाहिए, इन तीनों का योग जीरो होना चाहिए। कुछ लोग ए बराबर जीरो, बी बराबर वन, सी बराबर वन, पर यहां ए बराबर जीरो नहीं रख सकते क्योंकि डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा। बात को समझे कि नहीं समझे? पहले बोलो हाँ। ये भी कंडीशन है, आप उठाकर इसी को रख दो पहले वाले को, प्लस वन माइनस टू, तो माइनस वन का स्क्वायर वन होगा, नीचे इनका भरत मिलाप यानी माइनस का टू होगा, भरत मिलाप मतलब इनटू इन दोनों का सी और ए माइनस टू और वन, तो माइनस वन का स्क्वायर वन होगा, और सी और ए, सी और ए माइनस टू होगा। फिर देखो ए और plus A plus B, A plus B यानी वन वन टू, टू का स्क्वायर फोर होगा और ए बी का इंटू वन होगा। बोलो हाँ मेरे मासूम से दोस्तों, इससे ये इससे गया यानी दया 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 कैसे काट दिया Prakash Sir तुमने, आधा आधा तो एक होता है ना, तो ये माइनस का वन प्लस चार यानी तीन आंसर आएगा। ठोको लाइक, बोलो हाँ। तो प्यार से पढ़ेगा, मोहब्बत से सीखेगा, ठीक है, पहले बोलो हाँ। चलिए हर एक चीज सिखाएंगे प्यारे दोस्तों। इकहत्तर के बाद बहत्तर नंबर क्वेश्चन, जी हाँ, चैन से सोना है तो इसको सीखना है, और अगर अब नहीं दिख रहा तो स्वयं जिम्मेदार हो। कहता है यदि दिस बराबर दिस वन तो इसका मान क्या। देखो इसमें भी आप दिमाग लगा दो, अगर मैंने इसमें s बराबर जीरो कर दिया तो ये जीरो हो गया, ये एस एस सब निपटा दो, एस एस निपट गए, तो ये माइनस का ए क्यूब माइनस का बी क्यूब प्लस का थ्री माइनस का ए माइनस का बी, और ये वैल्यू हमारे पास आ गई। इसका आंसर लाना है। हमारा टीचर आपका ये पढ़ाए रहा है कि अगर इफ यदि a plus B plus C बराबर जीरो तो a cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी। यही तो पढ़ाया हमारे टीचर, नहीं पढ़ाया। यानी आप ये देखो थ्री ए बी सी ये है, तो एक हेर जगह का चिपकाओगे, एक हेर जगह कहोगे sir A cube plus B cube plus C cube चिपका देंगे, हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे, यानी C cube is the right answer. ठोको लाइक बोलो हाँ, सी स्क्वायर नहीं सी क्यूब आएगा। 72 का आंसर सी क्यूब आएगा, सी क्यूब आएगा, सी क्यूब आएगा। दया बोलो हाँ। चलिए और पढ़िए मगर प्यार से। 72 के बाद 73 नंबर 73। मेरे मासूम से दोस्तों मैं बार बार बोल रहा हूं, ये एसएससी के पूरे same as it is question है। एसएससी की किताब आप कोई भी लगाओ सेम क्वेश्चन मिलेंगे। क्या है इसको भी समझते हैं। हमने अभी आपको बताया कि इफ यदि a plus B plus C बराबर जीरो, तो याद रहे a cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी। सर ये तो बार बार बोल रहे हो, यहां तो कुछ और है। अरे कैसे और है, आ? कैसे और है? ऊपर वाली वैल्यू को कैपिटल ए क्यूब मानो, फिर बगल वाले को बी क्यूब मान लो, फिर बगल वाले को सी क्यूब मान लो। नीचे देखोगे तो थ्री ए बी सी दिखेगा और ये ऐसा दिखा, और ये बस चेक कर लो A plus B plus C क्या जीरो के है, तो देखो ए की value A minus B, B की value B minus C, C की वैल्यू सी माइनस ए, कट्टा पिट्टी करके ये सब जीरो हो गया, यानी जीरो है। इसका मतलब जो ऊपर वाले की वैल्यू आएगी वो थ्री ए बी सी आएगी कैपिटल में, और नीचे भी A B C, A B C. Happy birthday right. ओहो ओहो, अच्छा ये तीन भी है, तीन भी है, कट गया ना, तो आंसर आएगा one. The right answer of this question one होगा, वन होगा, वन होगा। क्या बात, सभी बच्चे वन वन झोंके पड़े हैं आंसर, ये एक खुशी की बात है। बोलो हाँ। 73 के बाद 74 नंबर क्वेश्चन। प्यारे दोस्तों आज ही हमने इस पैटर्न के सारे फॉर्मूले लिखवा दिए, सारे लिखवा दिए। जो बच्चे थोड़ा लेट से देखते हैं उनको हम बता दें, सब पढ़ाते हैं Prakash Sir कानपुर वाले, एक एक थ्योरी सिखाते हैं, बस पढ़ने वाला बच्चा चाहिए, पढ़ने वाला चाहिए। ये देखिए लाइव, देखिए लाइव, ये पूरी थ्योरी लिखवा रखी है जो अभी क्वेश्चन आया है, आया मतलब कराने वाले हैं। इसकी थ्योरी को बेहतर समझिए, अच्छे से सीखिए, तभी आपको खुशी मिलेगी। ये थ्योरी आपके सामने हमने लिखवा दी और अब क्वेश्चन होगा। जी हाँ, वो आपने देख लिया होगा, क्या लगेगा वो आप देखेंगे, हम अपने हिसाब से अब लगा देंगे। A cube plus B cube plus C cube minus का थ्री ए बी सी, जो हो जाएगा वो हो जाएगा A plus B plus C A plus B plus C का होल स्क्वायर और माइनस का three A B plus B C plus C A हो जाएगा। दोस्तों ध्यान से देखना, A plus B plus C की वैल्यू 16 हो गई, A plus B plus C की वैल्यू 78, मतलब A plus B plus C 16, 16 का स्क्वायर 256 माइनस का 3 और A B plus A B plus B C plus C A 78 हो जाएगा, 78 हो जाएगा। दोस्तों कैन से सोना है तो सीख लेना है, ये 16 ऐसे, आठ त्रिका चौबीस, दो हासिल, सात तिया इक्कीस और इक्कीस और दो तेईस हो गया, इक्कीस दो तेईस। अंतर क्या है दोनों में मैं नहीं जानू, सात इक्कीस ठीक है, तो ये दो आया, बाईस आया, सोलह बाईसा, सोलह बाईसा, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस, तीन सौ बावन इज द राइट आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर आएगा तीन सौ बावन, तीन सौ बावन, तीन सौ बावन। चलिए, तो कॉन्सेप्ट इज द पावर, जो पढ़ेगा वो पढ़ेगा। चौहत्तर के बाद पचहत्तर नंबर, अब तो खेला होगा, अभी तो खेला होगा। कहता है A plus B plus C बराबर नौ, दिस बराबर this one, तो find the value of this one. Guys क्या करे दया, सॉल्व करे। देखो A cube plus B cube plus C cube minus का थ्री ए बी सी। अब यहां A square plus B square दिया है ना, तो ये वाला लगेगा, सेकंड वाला जो आपको हमने बताया है, उसमें जाकर देखना सही से ये वाला। दोस्तों आपके सामने किसकी किसकी वैल्यू है, इसकी वैल्यू नाइन है, के पड़ोस में उनतीस है, उखेर वैल्यू नहीं मालूम। अब उसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे, यहां साइड में कुन्ने में समझ लेते हैं कि हमें यहां एक फॉर्मूला और लगाना होता है, A plus B plus C का होल स्क्वायर। ये होता है A square plus B square plus C square plus two A C A B plus B C plus C A होता है ये वाला। और मेरे मासूम से दोस्तों, मेरे मासूम से दोस्तों A plus B plus C का होल स्क्वायर बराबर दिस वन। तो यहां देखो नौ का स्क्वायर इक्यासी ऐसे रखोगे, इसकी वैल्यू मालूम है तो माइनस का उनतीस ऐसे करोगे, और हमें, हमें इसकी वैल्यू चाहिए तो दो से भाग दोगे, दिख रहा है ना, दो से भाग, और अब हमारे पास A B plus B C plus C A आएगा। तो तो ऐसे रहेगा बावन बटा दो यानी छब्बीस आया, एक हेर वैल्यू छब्बीस आ गई, उनतीस में छब्बीस गया, तीन आया, नौ गुणे तीन सत्ताईस हो गया। 27 is the right answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर 27 होगा। 27 is the right answer of this question. ठोको लाइक बोलो हा, सभी का आ रहा होगा 27 27 27। एक बच्चा कह रहा है सर किस टाइम हो गई क्लास को स्टार्ट? अरे एक घंटा हो गया प्रभु दीनानाथ। देखो जितने लोगों ने कोर्स ले रखा है ऐप में, उनको ऐप में प्रॉपर इंफॉर्मेशन लिंक भेजते हैं लाइव क्लास के लिए, और Telegram में भी लिंक भेजते हैं। अब बच्चा लिंक को क्लिक करेगा, जाकर देखेगा, तुरंत टाइमिंग दिख जाएगी, पर वो नहीं करता। मुंह माया है। प्यार से पढ़िए, मोहब्बत से सीखिए। 75 के बाद 76 नंबर। अब देखो सेम क्वेश्चन, आप देखो जो बच्चे कहते हैं क्वेश्चन रिपीट नहीं होता, ये 2016 में पूछा गया है एनटीपीसी में। पहले समझो 2016 में पूछा गया, और 2016 का क्वेश्चन RRB JE में पूछा गया, देख लो देख लो 2019 में पूछा गया, और अगर हम और ढूंढें तो 2021 में हमका दिख जाएगा। समझ गए? तो इन सब चीजों को हमें ध्यान देना पड़ेगा। इसीलिए हम लोग अब क्या करता है बच्चा, क्या करता है सर, GROUP D वाला बच्चा कहता है सिर्फ GROUP D का ही प्रीवियस ईयर कराओ, एनटीपीसी वाला कहता है एनटीपीसी का कराओ। अरे देवता, रेलवे के सारे एग्जाम के क्वेश्चन अगर आप लगा रहे हो तो रेलवे की पूरी मानसिकता आप समझ के बैठ गए हो, तब खेलो और क्या। और खेलेंगे तभी जब हमको आएगा, ऐसे खेल के फायदा क्या। देखो अब देखो पैटर्न तो वही है ना, और यही क्वेश्चन एसएससी का है, सेम क्वेश्चन एसएससी में पाए जाते हैं। देखिए कैसे, दिस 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 कॉमन ले लो, यानी x plus y plus z common ले लिया, तो two x two y two z, तो उनसे दो भी कॉमन ले लो, और वही x plus y plus z आएगा, तो ये होल स्क्वायर हो जाएगा। और इनके ये ढाई सौ, सौ और सौ को जोड़ दोगे, साढ़े चार सौ में दो से भाग दोगे तो क्या आ जाएगा, दो सौ पच्चीस आ जाएगा, जो कि पंद्रह का स्क्वायर होता है, यानी x plus y plus z बराबर किसके, पंद्रह आ गया। अब हमें क्या चाहिए, अब हमें अभी बहुत कुछ चाहिए। हमका चाहिए पहले x की वैल्यू। अब e पंद्रह, तो पंद्रह से भाग दोगे तो पंद्रह दूनी तीस से भाग दोगे, अरे एक हेयर वैल्यू पंद्रह हो गई, पंद्रह दूनी तीस हो गया ना, तो x बराबर ढाई सौ बटा तीस, वो भी कट्टम पिट्टी कर लेंगे तो तीस ये हो गया, सौ बटा y बराबर सौ बटा तीस, अभी कट्टम पिट्टी कर लेंगे टू जेड, तो ये भी जेड बराबर सौ बटा तीस हो गया, ये वैल्यू आई। अब हम यहां पर भी थोड़ा सा दिमाग लगाएं, थोड़ा सा दिमाग लगाएं। अब है भगवान ने बहुत दिया, यहां थ्री एक्स लिखा है, बोलो बोलो जीरो से जीरो काटो, तीन का यहां गुणा कर दो, तो क्या ये थ्री एक्स नहीं हुआ? दया बोलो हाँ। यहां सिक्स वाई लिखा है, यही तो लिखा है, जीरो से जीरो, इधर छह का गुणा कर दो, इधर छह का कर दो, साठ बटा तीन यानी सिक्स वाई बराबर बीस हुआ कि नहीं दया? यहां पंद्रह जेड लिखा है, बोलो दया, बोलो बोलो, तो पंद्रह लिखा है तो ऐसे ये पचास बटा पंद्रह हो गया, ये पंद्रह का यहां गुणा कर दो यानी पंद्रह जेड होगा बराबर पचास। अब हमका क्या चाहिए, इन सबका योग चाहिए, इन सबका योग चाहिए, तो इसको जोड़ लो, 95 is the right answer. The right answer of this question 95 आएगा, 95 आएगा, 95 आएगा। बोलो मगर प्यार से। इंग्लिश में इसकी पीडीएफ है किसी के पास? अरे मेरे भाई यहां इंग्लिश हिंदी मत देखो इस क्वेश्चन में, ठीक है। अगर इसमें कष्ट है तो तुम्हें स्वयं कष्ट में हो। दिस बराबर दिस वन, दिस बराबर दिस वन, दिस बराबर दिस वन, ठीक है। जहां इंग्लिश की रिक्वायरमेंट थी मेरे भाई, जहां इंग्लिश की रिक्वायरमेंट थी, अभी हम दिखा रहे हैं, वहां हमने आपको बाइलिंगुअल क्वेश्चन प्रोवाइड किए हुए हैं। देखिए देखिए देवताओं, देखो ये सब बाइलिंगुअल प्रोवाइड किए हैं, देख लो अच्छे से, दिख रहा है ना। जहां इंग्लिश की रिक्वायरमेंट है, जहां नहीं है, अब कह रहा है find the value of this one, तो भैया आप वो के लिए हम अलग से मेहनत करें का बोलो। जहां भाषा है, चाहे आपने अभी सारे देखे होंगे मेंसुरेशन बाइलिंगुअल, समझ गए, हर चीज बाइलिंगुअल कराई। अब कह दो कहीं लिखना है सिर्फ फाइंड द वैल्यू, वो के लिए हम एक घंटा अलग से मेहनत करें, ऐसा नहीं, समझ लो, समझदार बनो, मोहब्बत से सीखिए, मोहब्बत से प्यार से पढ़ेगा इंडिया, हमारे साथ पढ़ेगा। इनमें तो कुछ नहीं, इनमें तो फाइंड द वैल्यू वाला खिला चल रहा है, मान ज्ञात कीजिए, तो इसमें अब कुछ नहीं। आप कह दो इसकी इंग्लिश बताओ, का मान ज्ञात कीजिए, तो फाइंड द वैल्यू ही होता है मेरे भाई, दया, फाइंड द वैल्यू ही होता है। अब जैसे ये क्वेश्चन पेपर में आया, बच्चा डर गया, कहता व्हाई दिस, फिर हमने कहा बच्चा concept is the power, concept, concept इखा का लिखवाया गया, पहले देखो गौर से ये का लिखा है। जब हर चीज लिखी है कि A square plus B square C square minus A B minus B C minus C A बराबर दिस वन, और इसमें भी कंडीशन की इफ अगर ये जीरो के बराबर तो that means A is equal to B is equal to C. This is the first concept. Now come to the second one, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. First one, second one, third one and fourth one. इसके फोर फंडे आपके सामने। अब क्वेश्चन हमसे कहता है कि प्रभु इसका मान क्या होगा। ऊपर लिखा है A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, तो उसकी वैल्यू इसके पैटर्न के हिसाब से लिख देंगे। क्या लिखेंगे दया?
A plus B plus C, और ब्रैकेट में होता है A square plus B square plus C square minus का ए बी माइनस का बी सी माइनस का सी ए। ये वैल्यू हो गई A cube plus B cube plus C cube minus का थ्री ए बी सी। और नीचे वाली वैल्यू में माइनस का सिंबल कॉमन ले लेंगे, लेना ही पड़ेगा, और A square plus B square plus C square minus का ए बी माइनस का बी सी माइनस का सी ए। देखिए पेपर में ये नहीं लिखा जाता है, हम लिख के बता रहे हैं, इसको भाग दोगे ये वैल्यू आ गई माइनस का A plus B plus C. कहता है तीनों का योग पांच चार नौ आठ सत्रह, बाहर लगा दो माइनस का सिंबल, माइनस का seventeen is the right answer of this question guys. कैसा लगा? माइनस का सेवनटीन आएगा। यहां बच्चे खेल गए, सत्रह सत्रह बोल रहे थे, पेपर में माइनस सत्रह आ गया और इनके साथ क्या हो गया, खेला हो गया, क्योंकि वो यही समझे अरे भैया ये आगे पीछे लिखा है मेरे भाई, बाय दिस कोलावरी माइनस का seventeen is the right answer of this question guys. चलिए अठहत्तर नंबर कहता है प्रभु इसका आंसर बताओ, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C बराबर this one, the find the value of this. कुछ नहीं करना है, A square upon B C, B square upon A C minus का थ्री। एक प्यारा सा एलसीएम लो, A B C, A cube B cube minus का थ्री ए बी सी हो। यहां से आप देखो A cube B cube minus का थ्री ए बी सी, तो ये इधर जाएगा, यानी the value of this portion is equal to minus का C cube upon A B C. और कहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों इससे ये आया दो, यानी माइनस का C square upon A B is the right answer. The right answer of this question guys minus का C square upon A B हो जाएगा। Seventy eight, seventy nine, seventy nine हमने आज ही बताया था, आज ही बताया इस समाज को कि प्रभु कभी A square plus B square plus C square बराबर A B plus B C plus C A दे दे, आंख बंद करके बोलो कि ए बराबर बी के और बी बराबर सी के। आज ही कॉन्सेप्ट में लिखवा रखा है, उठाकर पुट कर दो, उठाकर पुट कर दो। जब ए बी सी तीनों बराबर होंगे तो ये थ्री ए हो जाएगा, थ्री ए का स्क्वायर बच्चा नाइन ए स्क्वायर आंसर आएगा। सेवेंटी नाइन का जो आंसर आएगा वो नाइन ए स्क्वायर आएगा। चलिए बोलो हाँ। एक बच्चा कह रहा अर्थमेटिक की वीडियो खुल नहीं रही। अरे जब अर्थमेटिक पढ़ाएंगे तब खुलेगी। अब यूट्यूब में आप देख रहे होगे कि टाइम एंड वर्क और क्या कहते हैं मिक्सचर एनालिसिस खुल जाए, नहीं, ये पेड कोर्स है, ये सिर्फ प्रकाश अवस्थी ऐप में ही प्रॉपर चलेगा, यूट्यूब में नहीं चलेगा, ये बात याद रखिए।
79 के बाद सिर्फ लाइव क्लास फ्री है। 80 नंबर क्वेश्चन बच्चा, ये भी पैटर्न को आप एज ए कॉन्सेप्ट धारण कीजिए। इसका हम पहले कुछ अलग से कॉन्सेप्ट बता दे रहे हैं, उसको आप धारण कीजिए। इस पैटर्न के बढ़िया क्वेश्चन होते हैं और एसएससी में पचासों आए हुए हैं, शायद आज के सेशन में एक ही दो हैं, पर कॉन्सेप्ट बताएंगे। देखो इसमें क्या होता है पहले समझना। जैसे यहां लिख दे, जैसे ए स्क्वायर, पहले समझो A square B square plus C square, यहां पर समथिंग लिख दे, समथिंग लिख दे। आ, ऐसा करते हैं, क्वेश्चन है क्या, समझो यहां समथिंग लिख दे बराबर, पहले समझो यहां कुछ भी हो बराबर, यहां पर हमेशा आपको स्टार्टिंग में दो लाना है, स्टार्टिंग में हमेशा दो लाना है, पैटर्न को समझना, हमेशा दो लाना है। किताब मेरे पास इधर कोई रखी नहीं है पास में, वरना इसके दो चार एग्जाम्पल और एक्स्ट्रा करा दें, मैं कराता हूं, किताब वहां से मैं उठा के अभी कराता हूं दो चार एग्जाम्पल। देखो ये आसान है, मैं आपको बता दें जितने बच्चे तैयारी कर रहे हैं, कहां गए तैयारी कर रहे हैं, ये आसान क्वेश्चन है तो आप कर ले जाओगे हर हालत में, पर इसी पैटर्न में हम थोड़े से जहर वाले कराने की सोच रहे हैं। समझो A square plus B square plus C square, यहां समथिंग प्लस टू, यहां ए के साथ समथिंग, यहां बी के साथ समथिंग प्लस या माइनस, यहां सी के साथ समथिंग। तो यहां जो इसके साथ समथिंग होता है वही ए बी सी के मान लेंगे। लेकिन यहां पर हमें यह भी ध्यान देना पड़ेगा कि यहां कोई वैल्यू है, यहां कोई वैल्यू है, यहां कोई वैल्यू है, ऐसा करके हमें ध्यान देना पड़ेगा। जरा ये वाला क्वेश्चन आप लोग ट्राई कीजिए, मैं दो चार एक्स्ट्रा इसमें कराऊंगा, साफ सुथरी बात है। वो वाला कीजिए, किताब उठा लाए भाई। कॉन्सेप्ट बताओ तो पूरा बताओ, एक आध क्वेश्चन बता के छुड़वाने से क्या फायदा, ठीक है, और उल्टा तुम टेंशन में आ जाओगे, सर आइस आ रहा है एग्जाम में। चलो मिल गए दो चार क्वेश्चन। समझो पहले तो ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल आसान है समझना, इसमें कुछ नहीं है। देखो A square B square plus C square plus three A B. अब देखो ए ये पहले से बना हुआ है, तो ए के साथ कुछ नहीं है तो वो वन हो गया, बी के साथ कुछ नहीं है।
तो वो भी वन हो गया, सी के साथ कुछ नहीं है तो वो भी वन हो गया, इसमें यहां पर भी कुछ नहीं है तो one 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 three answer आएगा। तो ये जो क्वेश्चन है अस्सी नंबर का आंसर हर एक बच्चा जान गया कि अस्सी का ये हुआ। मेरी बात को समझना, हम कॉन्सेप्ट वाले में ही आएंगे। अस्सी में तो बच्चा खुश हो गया। अब सुनो पेपर में कैसे कैसे आएंगे, हम उसी पर ही चर्चा, एक आध जहरीला क्वेश्चन ले रहे हैं, डरना नहीं, जहर है। जैसे क्वेश्चन ये एसएससी का है, ठीक है, सीजीएल का है, A square plus B square plus चौसठ सी स्क्वायर प्लस सोलह सी प्लस तीन, यहां टू ऐसे लिख दिया, ए प्लस बी लिख दिया, और हमसे कहता है प्रभु फोर ए की पावर सेवन, बी की पावर सेवन, एट सी का पावर दो बताओ। जैसे ये क्वेश्चन हमसे एसएससी में पूछ दिया इसी पैटर्न का। पहले मेरी बात को समझना मेरे प्यारे, प्यारे दोस्तों, ये जहर आएंगे पेपर में। अब Prakash Sir ने अपना कॉन्सेप्ट ऊपर ही लिख रखा है, क्या ये टू ऐसे बाकी समथिंग में, तो देखो ये चीज हम ऐसे लिख देंगे, A square plus B square plus चौसठ सी स्क्वायर ऐसे, और ये तीन यहां लिख दिया, ये सोलह सी उधर जाएगा तो दो कॉमन ले रखा है तो ए प्लस बी तो ठीक है, ये सोलह सी उधर गया तो माइनस का सोलह सी हुआ, दो कॉमन हुआ तो ये आठ बचा, तो माइनस का आठ सी बचा। उसके बाद मेरे देवताओं ए के साथ वन है तो ए के साथ वन लिखो, बी के साथ वन लिखो, और अब सी के साथ माइनस आठ है, और यहां देखो ए के साथ वन है, बी के साथ वन है, पर सी के साथ चौसठ है, तो यहां चौसठ से भाग दोगे, यानी ए बी तो वन वन हो गया, ये वैल्यू माइनस का माइनस का क्या हो जाएगा एक बटा आठ, तो यहां जो आंसर आएगा वो चार ऐसे हो गया, बी की वैल्यू वन तो वन हो गया, यहां रखोगे तो अठहत्तर चौसठ माइनस माइनस प्लस तो आठ गुणे एक बटा चौसठ, ये आठ हो गया, यानी पांच से ही एक बटा आठ is the right answer of this question. समझ गए? चार एक पांच एक बटा आठ इसका आंसर होगा। पहले बोलो हाँ, पहले बोलो हाँ, सभी लोग को समझ में आया? अभी और समझो, ये देखो पेपर में अभी तक रेलवे में एक आसान पूछा गया, एक आध और कराएंगे, एसएससी वाले करा दे रहे उससे कोई मैटर नहीं है। देखिए अलजेब्रा सेम होता है, मैंने पहले बताया है कि आपको लगाना चाहिए एसएससी के क्वेश्चंस, अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री जब भी पेपर में आए एसएससी वाले जरूर सॉल्व करो। जैसे एसएससी ये भी लेटेस्ट क्वेश्चन है जो कराने जा रहे हैं, सोलह x square nine y square, वैसे इनके सोल्यूशन बहुत बड़े होते हैं मेरे भाई, ये याद रखना, मालूम चला परेशान हो जाओ।
चौबीस x minus y plus z minus का इकसठ। अब हमसे कह रहा है प्रभु x y plus two z बता दो। अब जैसे ये क्वेश्चन पूछ दिया गया, इसका आंसर बताओ, और हम लोग तो सिंपल सिंपल सीख के बैठे ना, कॉन्सेप्ट वही रहेगा, आप अपना कॉन्सेप्ट नहीं बदलेगा। अपने कॉन्सेप्ट में क्या था कि सोलह एक्स स्क्वायर ऐसे लिखो, नाइन वाई ऐसे लिखो, फोर जेड ऐसे लिखो, वो इकसठ को इधर आओ, आ, आ इधर आ गया। अब एक चीज देखो, हमने आपको ज्ञान जो परम दिया था वहां ये चौबीस नहीं, वहां ये दो होगा, इसका बारह अंदर जाएगा, यानी बारह एक्स होगा, बारह वाई होगा और बारह जेड होगा। पहले बोलो हाँ, ऐसा हमने आपको कॉन्सेप्ट दिया, पहले ना तो कोई बोलना ही नहीं। फिर मैंने आपसे कहा कि जो ये है तो x की वैल्यू बारह आ गई, y की वैल्यू माइनस का बारह हो गई और z की वैल्यू बारह हो गई। लेकिन मेरे देवताओं यहां x के साथ अलग अलग वैल्यू है, तो यहां सोलह से भाग दो, यहां नौ से भाग दो, यहां चार से, यानी x बराबर जो आएगा वो तीन बटा चार, y बराबर आएगा माइनस का चार बटा तीन और z बराबर आएगा तीन। हमको चाहिए x इंटू वाई, यानी इनका भरत मिलाप करोगे कट के माइनस वन होंगे, फिर टू जेड लिखा है तो ये तीन दूना छह, यानी इसका आंसर आएगा पांच। यही सोल्यूशन है। तो बस आपको बता दें एसएससी में कम से कम तीस चालीस क्वेश्चन है, ये तीस चालीस क्वेश्चन, और जिनका आंसर हमने आपको बेहतर देने की कोशिश की, बेहतर आप समझ गए होंगे, पहले बोलो हाँ। याद रहे कॉन्सेप्ट इज द पावर, जब अच्छे क्वेश्चंस आप सीखेंगे तभी तो आगे जाएंगे। तो वो एक आसान क्वेश्चन के कारण हमें आपको दो प्यारे क्वेश्चन सिखाने पड़े जो आपने सीखे। ये भी टाइप होता है एसएससी में भर भर के क्वेश्चन है, ये वाले के चक्कर में हमने आपको दो कॉन्सेप्ट देके समझा दिए कि इस लेवल के भी क्वेश्चन आपको आने चाहिए। अब इक्यासी नंबर क्वेश्चन देखिए, एनटीपीसी ने इस साल इस पैटर्न के क्वेश्चन भर भर के दिए, भर भर के, और इसी के लिए मैंने आपको आज कॉन्सेप्ट लिखवा दिया था। मैं आपको दिखा दूं, मैंने आपको कॉन्सेप्ट लिखवा दिया है। अब हम खेलेंगे ऐसे क्वेश्चनों के साथ, धड़ाधड़ खेलेंगे, धड़ाधड़ खेलेंगे। हमने आपको एग्जाम्पल सही समझाया था कि x plus one by x बराबर समथिंग, दिस वन बराबर दिस वन, पहले बोलो हाँ। दो एग्जाम्पल दिए थे, सेम चीज माइनस वाले में बताया था कि ऐसे होगा। हाँ, यहां ये याद रखना ये प्लस होता है, ऊपर ये माइनस माइनस माइनस, इधर सब प्लस में रहते हैं। ये भी बताया था कि x बराबर under root a plus under root b बराबर तो a माइनस बी बराबर वन अगर है तो ये होता है। यहां कई सारी चीजों को लेके समझाया था। फिर उसके बाद आपको इसका प्रचंड ज्ञान दिया था, पहले बोलो हाँ। अब हम क्वेश्चंस में आते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन पे आएंगे।
असली खेला तो अब चालू होगा। धड़ाधड़ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे स्पीड के साथ, फॉर्मूला हम बार-बार लिख देंगे, पर आपको ध्यान से देखना है। जैसे यहां पर तो हम जानते हैं कि x plus one by x बराबर अगर a है और भाव एक का दो पूछा जाए तो क्या होगा, ए स्क्वायर प्लस का नहीं माइनस का टू। अब हम अपने क्वेश्चन पे प्रकाश डालते हैं। आप एक चीज देखो, ये लिखा है एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर चार एक्स, भाग दे दो एक्स से, तो ये वैल्यू आ गई चार की, और जब ये चार भाव एक का दो तो चार का स्क्वायर माइनस दो, तो चौदह इज द राइट आंसर। सभी लोग स्पीड से बोलो सर इक्यासी का आंसर चौदह आएगा, इक्यासी का आंसर चौदह आएगा। नहीं बोलोगे तो स्वयं जिम्मेदार। ये क्वेश्चन भर भर के एग्जाम में आते हैं, आप बेसिक से करना चाहो तो आपको सारे फॉर्मूले इसके हमने लिखवा दिए। शॉर्टकट से करना चाहो तो देखो ये अड़सठ लिखा हुआ है सिक्सटी आठ, तो कहीं ना कहीं आठ का स्क्वायर और दो का स्क्वायर, आठ का चौसठ होता है और दो का चार होता है, और ये आठ प्लस दो यानी ये दस, आठ का क्यूब पांच सौ बारह, दो का क्यूब आठ यानी पांच सौ बीस आंसर। बोलो 82 का आंसर 520 आएगा। बोलो बोलो, टेल टेल। और मेरे प्यारे दोस्तों ऐसा नहीं है, एक चीज समझो, अब मान लो यहां अड़सठ की जगह सड़सठ दे दे, सिक्सटी सेवन, तो क्या आंसर नहीं आएगा? क्या क्वेश्चन को गलत साबित कर दोगे? नहीं। हिट एंड ट्रायल के साथ साथ आपको बेसिक भी मालूम होना। सर ऐसा क्यों करो? हाँ मेरे प्रभु, बेसिक भी मालूम होगा तभी आप बना पाओगे। देखो जब बेसिक की ओर जाएंगे थोड़ा सा ये क्वेश्चन क्या होगा, बड़ा हो जाएगा। कैसे? हम अभी ये भी हमने सब लिखवाए हुए हैं, आज हमने आपके सामने ये लिखवाया हुआ है ए क्यूब प्लस बी क्यूब का फॉर्मूला क्या लिखवाया था, ए प्लस बी का होल क्यूब माइनस का थ्री ए बी और ए प्लस बी। तो देखो ए प्लस बी तो मालूम है, इसका क्यूब तो दस का क्यूब हजार हो गया, माइनस का थ्री ए बी बचा और ये दस हो गया। हमें ए बी चाहिए होगा, ए बी कहां से लाएंगे, इसको और इसको सॉल्व करके, यानी ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus का टू ए बी होता है। दस का स्क्वायर सौ माइनस अड़सठ बटा दो बराबर ए बी होगा, ये आ जाएगा बत्तीस, यानी ए बी बराबर हो जाएगा सोलह। यहां ए बी बराबर सोलह रखेंगे, समझ गए? तो सोलह तेरह अड़तालीस, दस सात चार सौ अस्सी होगा, यानी हजार में चार सौ अस्सी घटाएंगे तो पांच सौ बीस आएगा। सर ये क्यों बताया, हमारा तो आंसर आ गया था, तुमने कुछ नहीं सीखा। अगर आप ज्यादा हिट एंड ट्रायल सीख रहे हैं स्वयं जिम्मेदार। अब हम ही पेपर बनाए, अड़सठ की जगह सड़सठ रख दें, सिक्सटी सेवन, तो तुम्हारा जितना भी ज्ञान है सब बर्बाद हो गया।
सब बर्बाद हो गया। बात को समझे कि नहीं समझे? ठीक है, एक बच्चा कह रहा व्हाट्सअप कर दिया, जब क्लास खत्म होगी तभी रिप्लाई देंगे, कहो तो क्लास में देना चालू कर दें। ठीक है, 82 के बाद 83 नंबर क्वेश्चन, रिप्लाई आएगा 2 घंटे के अंदर। 83 के बाद 82 के बाद 83। अब देखो इसका भी पैटर्न बताया हुआ है। पैटर्न मैंने क्या बताया कि पहले इससे हाफ पावर में जाओ, आधी पावर में, ये 4 है तो इसका आधा क्या होगा, 2 पावर, 4 का आधा 2, अंडर रूट में एक सौ चौरानवे प्लस दो, एक सौ छियानवे बाहर आया 14। फिर इससे आधी में जाओगे यानी x plus one by x, तो अंडर रूट में चौदह प्लस दो सोलह, बाहर आएगा 4, और भाव एक का 3 लग रहा है यानी 4 का क्यूब माइनस तीन गुणे चार, चौसठ में 12 गया 52 आंसर। कुछ बच्चे कंफ्यूज आ गए होंगे, अरे देवताओं सब लिखवा दिया आज। हमने बताया कि x की पावर चार प्लस वन बाई एक्स की पावर चार बराबर अगर a दिखाओ, पूरा लिखवाया ऐसे ही, तो ये वैल्यू हो जाएगी under root a plus two, और यहाँ साथ में अगर ये वाली आए तो under root a minus two होती है। फिर नीचे आओ तो ये x plus one by x बराबर इसको हमने b माना था, याद करो, तो ये कहा था b plus two, ऐसे ही x minus one by x चाहिए तो under root b minus two, ये माइनस में है, ये ध्यान रखना, कल को कह दो वाई दिस को। साथ ही साथ मैंने ये भी बताया था कि अगर x plus one by x बराबर a दिख जाए, भाव एक का 3 चाहिए तो क्या होगा, तो मैंने कहा था a क्यूब माइनस का थ्री ए हो। बोलो हाँ। ये सारे फॉर्मूले आपको बेहतर तरीके से लिखवाए गए, बेहतर से बेहतर तरीके से। 83 के बाद 84 नंबर क्वेश्चन कहता है x plus y plus z बराबर जीरो, तो इसका मान ज्ञात कीजिए। प्यारे दोस्तों इसका मान क्या होगा, इसका एलसीएम ले लोगे तो ऊपर जाएगा x क्यूब वाई क्यूब और z क्यूब, और नीचे आ जाएगा थ्री एक्स वाई जेड। बोलो हाँ। और जब ये आ जाएगा कि x cube plus y cube z cube three x y z, हमने बताया था कि x plus y plus z बराबर अगर जीरो होता है तो आपको मालूम होना चाहिए कि x cube plus y cube plus z cube बराबर थ्री एक्स वाई जेड के होता है, यानी इसकी जगह आप थ्री एक्स वाई जेड चिपकाएंगे और नीचे एक्स वाई जेड थ्री में है ही। हैप्पी बर्थडे, आंसर क्या आएगा, 1 आएगा, है नहीं। इसका मतलब कहीं ना कहीं हमसे मिस्टेक हुई। बिल्कुल मिस्टेक यहाँ हुई कि यहाँ 3 था ही नहीं, हमने 3 चिपका दिया। ठीक है, जब यहाँ 3 नहीं था तो यहाँ पर भी 3 नहीं होगा। समझ रहे हैं मेरे प्यारे दोस्तों, यानी ये थ्री एक्स वाई जेड तो होगा होगा, नीचे एक्स वाई जेड होगा, हैप्पी बर्थडे होगा, 3 आंसर आएगा। समझ गए।
बोलो हाँ। मोहब्बत से सीखिए, मोहब्बत से जानिए। क्लियर है? ठीक है, एक क्वेश्चन और कराते हैं, ठीक है, फिर नेक्स्ट लेक्चर में कराते हैं। रीजन क्या है, क्लास बड़ी होती जा रही है, फिर अपलोड होने में दिक्कत होती है। कहता है यदि x बराबर टू माइनस रूट थ्री तो x minus one by x क्या, आज ही थ्योरी बताई थी आपको कि अगर x बराबर टू माइनस रूट थ्री है और हमें x minus one by x चाहिए तो इसका डबल होगा, यानी माइनस का टू रूट थ्री होगा। सर कब बताया थ्योरी, आप जाकर थ्योरी में देखोगे तो हमने ऐसे बताया कि x बराबर under root a plus under root b है और a और b का जो डिफरेंस है बच्चा वो अगर वन है तो मैंने बताया कि x plus one by x यानी इस वाले टर्म्स का डबल टू रूट ए हो जाएगा और x minus one by x इस वाले टर्म्स का डबल यानी टू रूट बी। अब अगर यहां चीज माइनस में है तो यहां माइनस में हो जाएगी, क्या फर्क पड़ेगा? बोलो हाँ, बोलो हाँ। प्यार से मोहब्बत से हर चीज को सीखिए।